शराब को ढूनने की कोसिस कर रही है क्योंकि यहां प्रतिद्वांदिता होनी चाहिए थी नौकरी के लिए यह प्रतिद्वांदिता होनी चाहिए थी हमारे यहां फैक्टरी कितने आए इसके लिए अभी हम लोग पहुंच चुके हैं सिवान जी लेके नभी गंस्थाने के लखड़ी गाउं में और आप देख सकते हैं यहां पूलिस अपनी पूरी मुस्तेदी के साथ डॉग एसक्वाइट के साथ शराब को ढूनने की कोशिद कर रही है क्योंकि यहां पिछले रात जहरीली शराब पीने से 6 लोग मड़ चुके हैं और दरजनों लोग गंभी रिसिती में होस्पीटल में हैं और आप देख सकते हैं यह पूरी पूलिस प्रशासन शराब ढूनने की कोशिद में लगी हुई है कवायद में लगी हुई है लेकिन बहुत ही शर्मनाख है यह कि पूलिस प्रशासन को बिहार प्रशासन को बिहार सरकार को यह सारी चीजें किसी की मृत्यू से पहले पता नहीं चलती है आप देख सकते हैं जैसा कि हमेशा होता है जो अधिकारी चानविन कर रहे होते हैं वो यह कहके कि उनका अधिकार नहीं है स्टेट्मेंट देने का अपने वरिय अधिकारी पर टाल देते हैं और आप देख सकते हैं कि प्रशासन पूरी तरह लगी हुई है बिती राज जहरीली शराब के सेवन की बज़ा से छे लोगों की मृत्यू हो चुकी है दरजनों लोग गंभीर हालत में है कहा ये भी जा रहा है कि कई ऐसे लोग हैं जो हो स्पीटल तक भी नहीं जा सके और प्रशासन की दबाओं में उनका अंतिम संसकार कर दिया गया है लेकिन जो नितीश कुमार जी कहते थे ये दावा ठोकते थे कि बिहार में शाराब बंदी पूर्णता लागू है पूर्णता सफल है हर बार चाहे वो सारन जीला हो या सिवान जीला हो हर कुछ दिनों के बाद ऐसी घटनाएं उनके इंदावों का पोल खोलती रहती है और आप देख सकते हैं ये आप ये देख सकते हैं पूलिस प्रसासन पूरी मुस्तेधी के साथ अब शराब ढूनने में लगी हुई है लेकिन शराब कब बना कहां से आया ये प्रसासन को पता नहीं चलता है तो आप देख सकते हैं पूलिस बल जो आय हुए है तफ्तीस के लिए ये लगी हुई है मुस्तेधी के साथ और डॉग एसक्वाइट के साथ और ढूनने की कोशिश कर रहे हैं उन शराबों को जिसकी वज़ा से गाउवाले ये बिमार हुए है और ये जगा है सिवान जिले जो नितीश कुमार जी हमेशा दावा करते रहते हैं कि कभी ड्रोन से ढूंडा जा रहा है कभी टीचर्स को ड्यूटी पर लगाते हैं स्राब ढूनने के लेकिन ऐसी भी फलताय लगतार होती जा रही है पहले सारं जीले के छप्रा में होता है फिर सिवान जीले में होता है और जब नितीश कुमार जी सामधान यातРा पर निकलते हैं तो वहां जाने से भी कतर आते हैं क्योंकि जब नितीश कुमार जी छप्रा आय थे तो छप्रा आने के बाद वो मस्रक की तरफ नहीं गये जो उस वक्ट केंद्र बना हुआ था जcoatईलीश लाप, टरजनों लोग कुमरे थे लेकिन नितिष कुमार जी उन से नहीं मिल ले गए क्योंकि शायद उन्हें डर था कि लोग कहीं उन से भुगतान और मुँ आव जना मांगले और नितिष कुमार जी यह सफर्फ कर चुके हैं कि गया वो मरेगा ही लेकिन निटिष राजे के मुख मंत्री शराब बंदी लागू कर चुके हैं और शराब को हमारे ख्यत्र में आने नहीं देंगे। लेकिन हर बार की आपकी विफलता ये साबित करती है कि आप जो दावा करते हैं उसे साबित कर नहीं पा रहे हैं उसे उस काम को ठीक से कर नहीं पा रहे हैं कहीं ना कहीं शराब बंदी की वज़ा से जो हर बार मृत्यू हो रही है लोगों का मरना जारी है और वैसे में नितिस कुमार जी अक्सर ये दावा करते हैं कि बीजेपी के राज में इतने मरे हमारे यहां इतने मरे यह प्रतिद्वांदिता जो है मृत्यू से नहीं होनी चाहिए यह प्रतिद्वांदिता होनी चाहिए थी नौकरी के लिए यह प्रतिद्वांदिता होनी चाहिए थी हमारे यहा लेकिन मौत के आंकरों में प्रतित्वन्दीता बहुत ही शर्मनाक है तो ऐसे ही तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए अब देखते हैं यह फैरी डाउट नियूज मैं कुमार मिरणाब कैमरामेन ईशाब के साथ बहुत बहुत धन्यवाद है